हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम बनाएँगे कुरकुरी सी बहुत ही डिलीशियस सी भिंडी। अगर आपकी भिंडी खिली खिली नहीं बनती है तो मैं इस वीडियो में आपको tips and tricks बताऊँगी जिससे आपकी भिंडी एकदम खिली खिली सी बनेगी और ज़रा भी चिपकेगी नहीं, बहुत ही अच्छी लगती है। भिंडी तो फ्रेंड्स बच्चे और बड़ों को सभी को पसंद आती है। इसे हम पूरी पराठे किसी के भी साथ खाते हैं और मेन चीज़ ये है कि हम इसे लंच बॉक्स में भी पैक करके देते हैं तो बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए हम भिंडी की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। अगर मेरी आप, मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम भिंडी ली है। तो भिंडी एकदम नरम नरम सी रहनी चाहिए, कड़क बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। कड़क वाली भिंडी हो तो उसे स्किप कर दें। अब यहाँ पे भिंडी को पहले हम इस तरह से आ, ले लेते हैं सभी भिंडियों को। अब हम चॉपिंग बोर्ड पे इसे हम कट कर लेंगे। तो भिंडी हमें कट करते समय ध्यान रखना है कि वो अच्छे से कटे, मतलब कोई बड़ा या छोटा इस तरह से ना कटे। भिंडी एकदम इक्वली कटनी चाहिए, जिससे छोटी बड़ी कटने से क्या होती है ना, उसके बीज सारे हैं ना इधर उधर हो जाते हैं, तो बीज निकलने से वो चिपचिपा पदार्थ ज़्यादा निकल जाता है। तो भिंडी हमें अच्छे से इस तरह से कट करनी चाहिए एक साइज़ में। आ, इसी से हमारी चिपचिपी भिंडी नहीं बनती है। तो इस तरह से भिंडी हम कट कर लिए। और भिंडी को याद रखें कभी भी पहले ही धो के थोड़ा सुखा लेना चाहिए, इससे भी भिंडी हमारी एकदम खिली खिली बनती है। तो तुरंत धो के तुरंत ही भिंडी को कट नहीं करना चाहिए, पहले उसे धो धो के रख लें और 10 मिनट के लिए उसका पानी जब झड़ जाए तब भिंडी को हमें कट करना चाहिए। अब नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हमने भिंडी को कट कर लिया है। इसके बाद मैंने कुछ यहाँ पे हरी मिर्च और लहसुन लिए हैं और इन्हें भी अच्छे से कट कर लेना है। तो तीखा आप ज़्यादा कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको तीखा खाना है। और यहाँ पे मैंने पीस बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ ली हैं, तो इन्हें भी कट कर लेना है। भुजिया भिंडी में फ्रेंड्स लहसुन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। लहसुन की क्वांटिटी आप ज़्यादा रखेंगे तो और भी अच्छा लगता है। यहाँ पे मैंने चार चम्मच तेल लिया है। तो सबसे पहले इस लहसुन को हम डाल देंगे और लहसुन को अच्छे से सुनहरा कर लेना है, तब लहसुन का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है भुजिया की सब्ज़ी में। और जब ये लाल हो जाए इसके बाद हम ये मिर्ची जो काट के रखें इसे डाल देंगे। तो लहसुन को एकदम लाल हो दे हो जाए तभी हम मिर्ची इसमें ऐड करके और अच्छे से कढ़ाई में ये जो तेल है ना अच्छे से चारों तरफ सेपरेट कर देंगे, ताकि चारों तरफ भिंडी ये जब सब्ज़ी हम बनाएं तो अच्छे से ये तेल लगा रहे तो इससे क्या होगा ना, भिंडी की सब्ज़ी हमारी कढ़ाई में चिपकेगी नहीं, क्योंकि तेल चारों तरफ अच्छे से लगा रहेगा। इसके बाद हम सारा भिंडी की सब्ज़ी जो है इसे डाल देंगे। अब ध्यान रखने वाली बात ये है कि जैसे ही हम भिंडी इसके अंदर कढ़ाई में डाल दें तो इसे खबर खबर के चलाना नहीं है, सिंपली हाथों से इसे फैला देना है और गैस को मीडियम टू हाई कर देना है और इसे पकने देना है, इसे चलाना नहीं है। जब दो से तीन मिनट हो जाए उसके बाद ही हम चलाएंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट जब हो जाएगा तो यहाँ पे इस तरह से चला देना है, बस धीरे से चलाना है, ज़्यादा इसे उथल पुथल करके नहीं चलाएं, नहीं तो भिंडी हमारी क्या है ना, उसके बीज है वो निकलने लगते हैं, चिपचिपी सी भिंडी होने लगती है। तो ज़्यादा भिंडी की सब्ज़ी को हमें चलाना नहीं चाहिए फ्रेंड्स। इस तरह से थोड़ा सा चला के फिर से इसे इसी इसी स्टेज पे इसे पकने देना है, सिंपली इसे ज़्यादा चलाना नहीं है। अब हम फिर इसे छोड़ देंगे। और ध्यान रखने वाली बात यह है कि भिंडी की सब्ज़ी को कभी भी हमें ढक के नहीं पकाना चाहिए दोस्तों, और तुरंत ही न नमक डालना चाहिए। नमक डालने से भी भिंडी हमारी चिपचिपी हो जाती है। अब जैसे ही दो तीन मिनट हो जाए और फिर से हम इसे चला देंगे और इस स्टेज पे हम गैस को कम कर देंगे और धीमे धीमे इसे पकने देंगे। भिंडी की भुजिया आप देखेंगे बहुत ही टेस्टी सी तैयार होती जाएगी फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए बीज हमारे निकले नहीं है और लगभग यहाँ पे पाँच से दस मिनट पक के रेडी हो गई है और भिंडी हमारी बिल्कुल आधी हो गई है। इस स्टेज पे हम नमक ऐड कर देंगे तो दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे। आप देख सकते हैं भिंडी हमारी एकदम खिली खिली से, ज़रा भी चिपकी चिपकेगी नहीं, खाने में चिपचिपी नहीं बनी है। तो इस तरह से आप भिंडी पकाएंगे तो बहुत ही टेस्टी सी बनेगी आपकी भी भिंडी। तो यहाँ पे गर्मा गर्म देख सकते हैं एकदम खिली खिली सी भिंडी हमारी तैयार हुई है ना। इसी तरह आप भी बनाइए दोस्तों, आपकी भी बहुत अच्छी बनेगी। आप एक ही बार में भिंडी की सब्ज़ी बनाना सीख जाएंगे फ्रेंड्स। तो ये भिंडी की भुजिया आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो आशा करती हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, रखें अपना ध्यान और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना समय देने के लिए thanks for watching, bye bye.